फ्रेश दूध और सब्जी के लिए अब घंटों इंतजार नहीं। बिग ब्लिस पर ऑर्डर करें और 10 मिनट में पाएँ अपने घर फ्रेश दूध और सब्जी। तुरंत डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार। जानेंगे इस कारोबारी सप्ताह कृषि फसलों में यानी एग्री कमोडिटीज़ में क्या रुझान देखने मिलेगा। तो शुरुआत इस बार ग्वार सीड और ग्वार गम से करते हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा एक्शन हमने ग्वार कॉम्प्लेक्स में ही देखा है। हमने देखा कि ग्वार सीड, ग्वार गम दोनों में भारी गिरावट पिछले सप्ताह देखने मिली और इसका कारण ये था कि जो रूस और यूक्रेन के बीच में एक वॉर जैसी स्थिति हो गई है, उसके चलते ये अटकलें लगाई जा रही हैं कि रूस को ड्रिलिंग के लिए, खास करके जो कच्चे तेल के लिए ड्रिलिंग के लिए जो ग्वार गम का यूज़ होता है, वो उसमें उसमें कमी आ सकती है। तो उस वजह से कहीं ना कहीं जो हमारी जो निर्यात है उस पर इम्पैक्ट होगा। तो इसके चलते दोनों के प्राइजेस में हमने गिरावट आते देखी है। हमने देखा कि ग्वार सीड जो है वो करीबन ऑलमोस्ट 500 से 600 रुपया फिसला था 5670 के करीब। और वहीं पर ग्वार गम भी हमने देखा कि अच्छी खासी एक फॉल हमने आते हुए देखी है प्राइजेस में। तो अगले हफ्ते या उसके बाद भी short to medium term basis क्या रुझान रह सकता है, इसकी अब चर्चा करेंगे। तो ग्वार सीड से अगर शुरू करें तो अपसाइड में 6200 का एक रेजिस्टेंस है और ऐसा लगता है कि जब तक ये रेजिस्टेंस अब पार नहीं होता तब तक उछाल पे बिकवाली की जा सकती है और 5670 के नीचे के नए लोज हमें आगे आने वाले कुछ सेशंस में देखने मिलेंगे। अब वहीं पर ग्वार गम में भी ऊपरी स्तरों के आसपास यानी 11300 के ऊपर अगर प्राइसेस नहीं निकलती तो 10400 तक फिसलने की उम्मीद है और शॉर्ट टर्म जो एक रुख है वो सेलोन रैलीज का ही नज़र में आ रहा है। वहीं पर अगर हम <clears throat> अब कैस्टर सीड की बात करें तो कैस्टर सीड में हमने देखा कि एक दायरे का कारोबार था, लेकिन ऊपरी स्तरों से हल्की सी बिकवाली देखी गई। हालांकि हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन हमने 6800 के ऊपर के क्लोजिंग आते हुए देखे। तो पोजिशनल बेसिस पे 6500 से 6600 का अभी भी एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट जोन है और अगर आने वाले कुछ सेशंस में बिकवाली आती भी है तो लिमिटेड डाउनसाइड हो सकता है। अपसाइड में 7100 से 7300 तक के स्तर हमें मीडियम टर्म बेसिस यानी आने वाले दो से तीन हफ्तों में दोबारा दिखाई देंगे, ऐसा मेरा मानना है। <clears throat> वहीं पर कॉटन में हमने काफ़ी बड़ी गिरावट आते हुए देखी, जहां पर लगभग उनचालीस हज़ार से कंटिन्यूस सेलिंग आते हुए लगभग 36,500 के करीब की क्लोजिंग दी है।
तो आने वाले दिनों में ऐसा लगता है कि प्राइस जो है वो करीबन पैंतीस हज़ार आठ सौ के आसपास सपोर्ट ले सकती है और एक शॉर्ट कवरिंग मूव हमें लगभग साढ़े सैंतीस हज़ार तक का दिखाई दे सकता है। तो आने वाले दिनों में तेज़ी की संभावना हो सकती है। हालांकि करंट प्राइसेस से लगभग तीन से साढ़े तीन फीसदी के के उछाल के बाद हो सकता है कि दाम में फिर एक बिकवाली का रुख दिखे, लेकिन शॉर्ट टर्म बेसिस अपसाइड जो मूव है सैंतीस हज़ार पाँच सौ तक आता हुआ दिखता है। वहीं जीरे की बात करें तो काफ़ी बड़ी गिरावट यहाँ पर भी देखने मिली। तो साढ़े बाईस हज़ार का जो एक इमीडिएट टारगेट था वो कंप्लीट करने के बाद बीस हज़ार सात सौ तक के लेवल हमें देखने मिले थे डाउन साइड में। लेकिन जो हफ्ते की क्लोजिंग आई है वो कहीं ना कहीं you know निचले स्तरों से बाइंग हमें देखने मिली और लगभग हज़ार पॉइंट की रैली हमने देखी हफ्ते का क्लोज़ आते आते और करीबन इक्कीस हज़ार आठ सौ के आसपास की क्लोजिंग देखने मिली जीरे में। तो ऐसा लगता है कि प्राइस को जो एक बड़ी करेक्शन की ज़रूरत थी वो हमने देखी है और जो इसका जो रुझान ऊपर की तरफ है वो फिर से कंटिन्यू होने की उम्मीद है। इमीडिएट तौर पर बाईस हज़ार पाँच सौ का ही एक लेवल है जो लक्ष्य की तरह लिया जा सकता है, लेकिन उसके ऊपर प्राइजेस अगर होल्ड करती हैं एक या दो दिन तो चौबीस हज़ार तक के लेवल जो हमने पिछले दफ़ा डिस्कस किए थे पोजिशनल बेसिस के टारगेट, वो काफ़ी जल्द अचीव हो सकता है। तो क्योंकि ये करेक्शन ऑलरेडी आ चुकी है ऊपरी स्तरों से और दोबारा तेज़ी आई है, तो ऐसा लगता है कि इस बार नए स्तर हायर साइड पे हमें देखने मिलेंगे। वहीं पर धनिए में भी एक बड़ी सी गिरावट के बाद हमने ग्यारह हज़ार के ऊपर की क्लोजिंग आते हुए देखी है और ऐसा लगता है कि इस बार ग्यारह हज़ार चार सौ से ग्यारह हज़ार पाँच सौ तक जाने की अच्छी खासी संभावना है आने वाले एक हफ्ते से दस सेशंस के अंदर अंदर, यानी चार से पाँच फ़ीसदी की एक मजबूत तेज़ी हमें धनिया में भी दिखाई दे सकती है। वहीं soyabean में हमने देखा कि जो ऑलरेडी जो एक स्क्वायर ऑफ मोड में जो वायदा है वहाँ पर सात हज़ार छः सौ के ऊपर के स्तर के आसपास क्लोज दिया है और सात हज़ार नौ सौ के भी हाइज देखने मिले। आ, क्योंकि हाजिर बाज़ार में अभी भी डिमांड स्ट्रॉन्ग बनी हुई है तो निचले स्तरों पे यानी सात हज़ार दो सौ से ज़्यादा नीचे प्राइस जो है वो नहीं फिसलने की उम्मीद है और अपसाइड में हो सकता है कि हम आठ हज़ार एक सौ तक का स्तर आने वाले दो हफ्तों में देख पाएँ। तो soyabean में भी मजबूती रहने के आसार बने हुए हैं। वहीं पर कॉटन सीड ऑयल के क्या बिनौला खल में एक दायरे में कारोबार हुआ और वो दायरा तीन हज़ार के करीब था जहां पर सपोर्ट लिया बाज़ार ने और अपसाइड में तीन हज़ार तीन सौ के करीब ही रेजिस्टेंस लिया। क्लोजिंग हालांकि जो देखी गई है वो तीन हज़ार साठ के करीब की देखने मिली है। ऐसा लगता है कि अब अच्छी खासी करेक्शन ऑलरेडी बिल्डअप हो चुकी है और जो पोजिशनल व्यू है यानी तीन हज़ार पाँच सौ का, वो क्योंकि अभी भी पेंडिंग है तो उसकी एक शुरुआत हमें आने वाले कुछ दिनों में देखने मिलेगी। तो यहाँ पर जो निवेशक है दो हज़ार नौ सौ के स्टॉप लॉस के साथ बाइंग कर सकते हैं और अपसाइड में इमीडिएट तौर पर तीन हज़ार तीन सौ और उसके बाद तीन हज़ार पाँच सौ जो है लेवल टारगेट की तरह लेके चला जा सकता है। तो ये था एक जायज़ा कि जो मेजर एग्री कमोडिटीज़ है उनमें आने वाले सेशंस में क्या रुख देखने मिलेगा। धन्यवाद।
कोरोना के इस दौर में आपको नहीं जाना बाहर, बिग ब्लिस पहुंचाएगा सारा सामान आपके घर 10 मिनट के अंदर। तुरंत डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप, खुशियों की अपनी दुकान।